दोस्तों आज हम आपको बताएंगे कि क्या होता है उस मिडिल क्लास भाई बहन के साथ जो अपनी फूटी किस्मत लेके, अपनी फूटी हुई स्कूटी से जेब में दो फटे नोट लेके जिंदगी में अपनी पहली बार पीवीआर पहुंच जाते हैं केजीएफ 2 देखने के लिए। अबे ये तो ट्रांसफॉर्मर्स मूवी का मेगाट्रॉन है। अबे मेगाट्रॉन चल कार में कन्वर्ट होके दिखा।
मैं तेरे बाप का नौकर नहीं हूँ।
बदतमीज मेगाट्रॉन। फिर हमारी नजर एक डस्टबिन के ऊपर पड़ी जो मेड इन चाइना था। दोस्तों आप सबसे निवेदन है कि बस मेड इन इंडिया प्रोडक्ट्स का इस्तेमाल करें।
भाई तेरा खुद का मोबाइल तो चाइना का है।
दोस्तों उसके बाद हम ठहरे रहे और जमीन चलने लगी और हम पहुंच गए पीवीआर में। चल बहन टिकट निकाल, अंदर जाना है ना।
भाई गलती हो गई, मैंने तेरा वाला टिकट बुक करना भूल गई।
छोड़ी बच्ची हो क्या, ऐसे कैसे कर सकते हो यार तुम?
अरे नहीं नहीं, वो दूसरा टिकट था। है, है दो टिकट है ना।
दोस्तों इस चोरनी को देखिए, पीवीआर वालों को चूना लगाने के मकसद से टिकट का क्यूआर कोड के बजाय अपने पेटीएम का क्यूआर कोड स्कैन करा गई। अबे तेरी चोरी करने की आदत नहीं गई ना।
अरे मुझे लगा कम से कम पॉपकॉर्न और पेप्सी के पैसे निकाल लूं, बट प्लान फेल हो गया और मैं पकड़ी गई।
फिर हमारी नजर ऊपर स्क्रीन में पड़ी जहां पॉपकॉर्न और पेप्सी के प्राइसेस लिखे हुए थे। हमारी बहन प्राइसेस देख के बेहोश होते होते रह गई। सात सौ रुपीस का पॉपकॉर्न, सीरियसली? हाँ क्या पता इसमें हीरे जवाहरात भी होते होंगे। फिर हमने चेक किया तो पाया हमारे पास तो बस चालीस रुपए चिल्लर पड़े थे और सात सौ रुपीस के पॉपकॉर्न खाने के लिए बस छह सौ साठ रुपीस कम पड़ रहे थे। फिर हमारी बहन ने सूझबूझ दिखा के ये चड्डी ये फंसी बैंक को कॉल लगाया लोन लेने के लिए।
हेलो, ये चड्डी ये फंसी बैंक,
यस मैम बोलिए, हम कैसे आपकी सहायता कर सकते हैं?
हमें लोन चाहिए था।
जी मैम जरूर, कितने लाख का लोन चाहिए? फाइव लाख, टेन लाख, फिफ्टीन लाख?
नहीं नहीं, बस छह सौ साठ रुपीस का। हेलो हेलो, अबे ये तो फोन ही काट दिया।
उनको पूछना फ्री में पॉपकॉर्न देते हैं क्या?
तू जाना।
अबे तू लड़की है, कोई कुछ नहीं बोलेगा।
पक्का ना?
अबे हाँ।
भाई तू पूछ लेना भाई।
अबे चल ये चिंदी काम मैं खुद नहीं करता, किसी का पैर वैर पकड़ना है तो बोल, वो कर सकता हूँ।
एक्सक्यूज मी मैम, यहाँ फ्री में कुछ मिलता है क्या? हाँ मिलता है ना मैम, एक से एक तरह तरह की गालियाँ मिलती है। दू क्या? भाई लगता है किस्मत में पॉपकॉर्न है ही नहीं, आज पूरा मूवी बिना पॉपकॉर्न के ही देखनी पड़ेगी।
अरे टेंशन नको, तेरा भाई अभी जिंदा है।
क्या कर लेगा तू, तू तो मुझसे बड़ा भिखारी है।
अपनी बहन को ऐसे बेबस और लाचार देख मुझसे रहा नहीं गया और मैंने अपने बड़े भाई होने का फर्ज अदा करते हुए पूरे स्टाफ लोगों के पैर पकड़ गया।
लीजिए मैम पॉपकॉर्न आपके भाई की तरफ से।
क्यों बे, देखा तेरा भाई कुछ भी कर सकता है तेरे लिए।
अच्छा ये बात क्या, तो सुनना मुझे वो तीन सौ रुपीज वाली पेप्सी भी दिला दे। चल।
अबे बात बस पॉपकॉर्न की ही हुई थी बे।
एक्सक्यूज मी, वो तीन सौ वाली पेप्सी भी दे दीजिए, मेरा भाई वापस पैर पकड़ लेगा आपका। भाई जल्दी चल, रुमाल डाल दे उस सीट पे, कोई और ना ले जाए।
अबे ये क्या ट्रेन का जनरल डिब्बा समझी क्या? इस बीच मूवी शुरू हो जाती है, रॉकी भाई की एंट्री भी हो जाती है, बहन पॉपकॉर्न खाने में व्यस्त थी और यहाँ इंटरवल भी हो जाती है। अरे लड़की जल्दी बाहर चल।
क्यों भाई, कुछ और खाने की चीजें खरीदने वाले हो क्या?
अबे चल बे, मिडिल क्लास लोग इंटरवल में बस मूतने के लिए बाहर आते हैं।
अरे भाई ये लेडीज टॉयलेट किधर है?
अबे वो जेंट्स टॉयलेट है।
उई भागो।
ଜଳ ସଞ୍ଚୟ କର, ଦୟାକରି ବ୍ୟବହାର ବ୍ୟବହାର पर फ्लैश करना तू। दोस्तों दो चीजें हो सकती है इधर, या तो मैं ओडिया पढ़ना लिखना भूल गया हूँ या फिर यहाँ जो वाक्य लिखे गए हैं वो गलत है। दोस्तों मूवी का क्लाइमैक्स आ चुका था और हमारी बहन फूट फूट के रो रही थी, हालांकि एक बूंद भी आंसू कहीं दिख तो नहीं रहे थे।
रॉकी भाई मर गया।
अबे पागल ये क्या कर रही है?
भाई बहुत महंगी चीजें हैं, घर तो लेना पड़ेगा ना।
ए पागल औरत रख इसे। अरे बच्चे किधर जा रहे हैं, फिल्म तो खत्म हो गई।
अबे लो अपना काम करना।
हे गाइस आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आया है तो हमको कैसे पता चलेगा यार, अगर आप लाइक कमेंट शेयर नहीं करोगे तो। इतना तो कर सकते हो। चलो गुड बाय एवरीवन, आगे और भी मजेदार वीडियो आने वाले हैं, स्टे ट्यून्ड।
रॉकी भाई मर गया।